राधे राधे, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब परिवार में। मैं आपके साथ Pandit Vishal Shastri. आज का विषय है, आज जानेंगे यदि आपको धन आदि प्राप्ति में आ रही हैं कठिनाइयाँ, यदि आप धन को लेकर समस्याओं में घिरे हुए हैं, धन प्राप्त नहीं हो पा रहा है या प्राप्त जो धन है वह टिक नहीं पा रहा है, रुक नहीं पा रहा है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए सावन में विशेष उपाय। क्योंकि जीवन में सभी कार्यों के लिए धन की परम आवश्यकता होती है। तो धन को स्थिर करने के लिए, धन को रोकने के लिए या धन प्राप्ति के मार्गों को खोलने के लिए आपको सावन में क्या उपाय करना चाहिए भगवान शिव से जुड़ा हुआ, इसी के विषय में आज की हमारी वीडियो रहने वाली है। मित्रों, चैनल पर नए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस करें ताकि ऐसे ही ज्ञानप्रद उपाय आपको निरंतर प्राप्त होते रहें। चलिए बढ़ते हैं आगे। भगवान शिव के जो भी भक्त हैं प्रतिदिन सावन में शिव मंदिर जाकर भगवान शिव की अर्चना करते हैं, पूजा करते हैं, वंदना करते हैं। लेकिन कुछ विशेष वस्तुओं का प्रयोग करके आप जीवन में कुछ विशेष लाभ प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि भगवान भोलेनाथ भंडारी हैं, सभी की कामनाओं को सिद्ध करने वाले हैं। तो ऐसी कौन सी वस्तु भगवान शिव पर चढ़ानी चाहिए जिससे आपको प्राप्त हो अखंड लक्ष्मी, जिससे आपको प्राप्त हो लक्ष्मी, ऐसी लक्ष्मी जो आपके घर स्थिर हो, ऐसी लक्ष्मी जो आपके कारज को बनाने वाली हो, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? हमारे शास्त्रों में बताया गया है, विशेष रूप से शिव पुराण में कहा गया है कि यदि आप चाहते हैं लक्ष्मी की प्राप्ति तो आपको सावन में प्रतिदिन भगवान शिव का गन्ने से अभिषेक करना चाहिए, यानी गन्ने का रस शिवलिंग पर अर्पित करना चाहिए। यदि आप प्रतिदिन भी नहीं कर सकते तो जितने भी सावन में सोमवार पड़ते हैं उन सभी सोमवारों को भगवान शिव का अभिषेक गन्ने के रस से करना चाहिए। गन्ने के रस से अभिषेक करने पर आपकी धन से जुड़ी हुई जितनी भी समस्याएं हैं सभी धीरे धीरे करके दूर हो जाएंगी और आपको प्राप्त होने लगेगा अखंड धन, जो धन आपके पास स्थिर होगा, जो धन आपके पास रुकेगा। तो इस प्रकार से धन प्राप्ति के लिए सबसे सरल उपाय शिव पुराण में यह बताया गया है। तो यदि आप भी चाहते हैं धन की प्राप्ति, लक्ष्मी प्राप्ति करना चाहते हैं, या किसी भी प्रकार से आप धन या ऋण में फंसे हुए हैं, ऋण से मुक्त होना चाहते हैं, तो ऋण से मुक्त होने के लिए भी बहुत ही उत्तम उपाय ये शिव पुराण में कहा गया है। तो आप अवश्य ही भगवान शिव पर गन्ने के रस का अभिषेक करें, जिससे आपको शीघ्र लाभ प्राप्त होगा। मित्रों, ऐसे ही ज्ञानप्रद वीडियो आपको प्राप्त होती रहे, इसके लिए चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले ज्ञानप्रद वीडियो के साथ, तब तक हर हर महादेव।